उत्तराखंड की रोडवेज बस का दर्दनाक सड़क हादसा हुआ है। मिली जानकारी के मुताबिक उत्तर प्रदेश की नैनीताल रामपुर हाईवे बिलासपुर के पास ट्रैक्टर ट्रॉली से टकरा गई, जिससे रोडवेज के परिचालक की मौके पर ही मौत हुई है, जबकि चालक सहित चौदह लोग गंभीर रूप से घायल हैं। फिलहाल सभी का इलाज रामपुर और बरेली के अस्पताल में चल रहा है, जिसमें बताया जा रहा है कि पांच यात्रियों की हालत नाजुक बनी हुई है। घटना देर रात की बताई जा रही है। मिली जानकारी के मुताबिक हल्द्वानी रोडवेज डिपो की बस मंगलवार देर शाम हल्द्वानी से दिल्ली के लिए निकली। इस दौरान देर रात साढ़े ग्यारह बजे नैनीताल रामपुर हाईवे बिलासपुर के पास ट्रैक्टर ट्रॉली और बस के बीच जोरदार टक्कर हो गई, जहां हादसे में बस में बैठे परिचालक मनीष मिश्रा की मौत हो गई, जबकि चालक गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें पास के ही अस्पताल में भर्ती कराया गया। तो वहीं परिचालक मनीष मिश्रा की मौत से रोडवेज कर्मचारियों में शोक की लहर है। बता दें कि घटना की सूचना मिलने पर एआरएम हल्द्वानी सुरेंद्र बिष्ट मौके के लिए रवाना हो गए। बस हल्द्वानी से रात में 9 बजे दिल्ली के लिए रवाना हुई, जबकि घटना साढ़े ग्यारह बजे के करीब हुई है। जिस संबंध में एआरएम हल्द्वानी सुरेंद्र बिष्ट ने बताया कि वो खुद मौके पर पहुंच चुके हैं और घायलों को अस्पताल ले जाया गया। वहीं हादसे में चालक सहित चौदह लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं, जिसके बाद गंभीर रूप से घायलों को बरेली के राममूर्ति अस्पताल रेफर किया गया, जबकि कुछ घायलों को रामपुर के अस्पताल में भर्ती कराया गया है।